Sharnam गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं।
भगवान बुद्ध के चार वचनों को स्थापित करके रखा गया है। उदाहरण के तौर पर जैसे बौद्ध धर्म के चार सत्य हैं तो उसके चार आर्य सत्य हैं। चार आर्य सत्य पर अलग अलग तरह से ग्यारह सत्य पर विस्तार से व्याख्या की जाती है। सोलह किस्म की बात बताई जाती है। पहली बात का अर्थ नश्वर है, दूसरी बात का तात्पर्य दुख से है, तीसरी बात का तात्पर्य शून्य से है और चौथी बात का तात्पर्य निरात्मा से है, यानी कि आत्मा शून्य है। जहां तक पहली बात होती है नश्वर की। नाश कैसे होता है? क्या एकदम से किसी भी वस्तु का परिवर्तन होता है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि वस्तु में एकदम से परिवर्तन हुआ हो। कोई भी परिवर्तन क्षण क्षण बदलाव से ही होता है। हम अपनी आंखों से देखते हैं कि जीवन में कितना बदलाव हो रहा होता है, लेकिन ये बदलाव एकदम से नहीं आता। ये बदलाव क्षण क्षण से आता है। जैसे व्यक्ति जवान होता है, फिर बुढ़ापे की ओर जाता है। अगर हम पेड़ पौधे को देखें तो पेड़ पौधों में भी परिवर्तन आ रहा होता है और धीरे धीरे ही आ रहा होता है। तो ये परिवर्तन क्षण क्षण में बदलाव की ओर अग्रसर होता है। जीवन हमारा महीनों से बदल रहा होता है। महीना चार हफ्तों पर आधारित होता है और हफ्ते दिनों पर आधारित होते हैं। और ये दिन जो कि घंटों पर आधारित हैं, घंटे मिनट पर आधारित हैं, मिनट सेकंड पर आधारित हैं। इस तरह ये एक पर एक निर्भर हैं। वैसे ही बदलाव की जो रफ्तार है इस तरह से ही आगे बढ़ती है। तो ऐसा संभव नहीं है कि कोई व्यक्ति रात में सोए और सुबह जवान हो जाए या सुबह उठे तो बूढ़ा हो जाए। तो जो भी परिवर्तन आ रहे होते हैं ये सब क्षण क्षण में मिलकर ही बदलाव की ओर आगे बढ़ते हैं। यानी कि परिवर्तन क्षण क्षण में होता है, एक बार में एक साथ में नहीं होता। इसलिए अगर चार सत्य पर बात करेंगे तो सोलह किस्म पर अध्ययन करना जरूरी है, क्योंकि यह कर्म पर आधारित है। कर्म के विपरीत कोई फल प्राप्त नहीं हो सकता। शरीर कई हिस्सों से मिलकर बनता है, जिसमें से मुख्य है कर्म और कारण। शरीर में कर्म और कारण ने अपना हक जमाया है। अज्ञानता मूल कारण से हो जाती है, जैसे कि लालच आ गया, या क्रोध है, या मोह है, या फिर अज्ञानता है, तो ये सभी एक प्रकार से जहर की तरह होते हैं।
अगर हम इन तीन चीजों को काबू में कर लें तो हम स्वतंत्र रूप से खुद नहीं है। इसलिए तीन किस्म के जो दुख हैं, तो आदत से संबंधित सांसारिक दुखों में से आदत से संबंधित दुख से छुटकारा पाना बेहद जरूरी है। ये तो बात हुई नश्वर और दुख के बारे में। अब आते हैं तीसरी बात पर। तीसरी बात शून्य है, मतलब कि खालीपन। खालीपन किस चीज से खाली होता है? खालीपन में गलत सोच से छुटकारा पाना क्या संभव है? दर्शन में जो चार मूल वचन हैं, जितनी भी संस्कार से जुड़ी हुई चीजें हैं और कर्म और कारण की गहराई से बनी हुई हैं, अधिकतर नश्वर होती हैं। जो भी वस्तु कर्म और कारण से बनती है वो दुख लाती है। भले ही देखने में सुख नजर आता हो, लेकिन परिणाम उसका दुख ही होता है। भगवान बुद्ध की काया मनुष्य की तरह है, लेकिन उन्होंने पाप के कर्म और कारणों से धारण नहीं किया। चौथा जो है वो धर्म की वास्तविकता में देखा जाए तो धर्म की वास्तविकता में जो पहचान है वो निरात्मा है, यानी कि आत्मशून्य। जो विषय है वो ये है कि जब तक हम अज्ञानता को नहीं त्याग देते तब तक हमें निर्वाण प्राप्त नहीं हो सकता। बौद्ध धर्म के अनुयायी या फिर बौद्ध धर्म को मानने वाले इन चार आर्य वचनों का पालन करते हैं और वही लोग सच में बौद्ध भी हैं, वही सच में बौद्ध कहलाते हैं। चार वचनों के आधार पर शरण गमन करते हैं। कहने का मतलब यह है कि दाता की शरण में जाते हैं। शरण गमन करना हर किसी धर्म में है, लेकिन भगवान बुद्ध की शरण में कुछ इस तरह गमन किया जा सकता है। तिब्बत के एक ग्रंथ में लिखा है कि बौद्ध अबौद्ध का अंतर निरात्मा और आत्मशून्य को लेकर है। जो आत्मा को मानते हैं या अपनाते हैं या आत्मा को स्थापित करते हैं वो अबौद्ध हैं, जो कि बौद्ध नहीं होते। वहीं जो आत्मा को नहीं मानते और आत्मा को स्थापित नहीं करते हैं वो बौद्ध हैं। जब विपासना की बात करेंगे तो तिब्बती परंपरा का बौद्ध धर्म भारतवर्ष से ही आया है। अध्ययन करने के विषय श्रेष्ठ और लघु कुल मिलाकर दस रखे गए हैं, जिनके आधार पर दो सत्य के आधार पर बात होनी चाहिए। सत्य भीतर के और बाहर के आधार पर बांटे गए हैं। आप किस आधार पर उस सत्य को अपना सकते हैं? विपश्यना की जब हम बात करते हैं तो ये है वास्तविकता को समझना, और ये भीतर के सत्य से संबंधित होगा। संख्याओं के आधार पर वास्तविकता को समझना है तो वो भीतर की वास्तविकता को समझना है।
अगर संख्या के आधार पर नहीं कर रहे हैं और पहचान के आधार पर कर रहे हैं तो वो बाहर की वास्तविकता को समझना है। संसार के दुखों और तकलीफों को याद करने से ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकती। बौद्ध धर्म में प्रज्ञा, शील, समाधि ही बुद्धत्व की प्राप्ति के महत्वपूर्ण माध्यम होते हैं। व्यक्ति और धर्म दो चीजें हमारे समक्ष रखी गई हैं। एक तो व्यक्ति यानी कि इंसान से संबंधित और दूसरा यानी कि धर्म से संबंधित। जब निरात्मा की बात होती है यानी कि आत्मशून्य की, तो वस्तु से संबंधित जो निरात्मा या आत्मशून्य है तो वो सिर्फ बौद्ध चित्त ध्यान से ही संभव है। पाली परंपरा में इसका जिक्र नहीं है। प्रज्ञा के माध्यम से या गंभीरता के माध्यम से इसका अध्ययन करना बेहद जरूरी है। भावना क्रम महामहिम के विषय की अगर चर्चा करें तो बताया गया कि योगी को इस प्रकार साधना करनी चाहिए। पुद्गल धातु स्कंद आयतन से उपलब्ध नहीं होती है। योगी यानी साधना करने वाला योगी को इस तरह अभ्यास करना चाहिए। कहते हैं कि इंसान और पुद्गल मतलब व्यक्ति, इंसान किसे कहेंगे? हाँ तो स्कंद पांच किस्म के होते हैं, धातु अठारह किस्मों की है, आयतन बारह किस्म के माने जाते हैं। सबसे पहले तो सोचना चाहिए कि व्यक्ति यानी कि इंसान वास्तविकता में कैसा है। हमारा ध्यान किस पर है? खुद पर है, मैं पर है या व्यक्ति पर है? जिस पर ध्यान है वास्तव में वो कैसा है? ध्यान तो हमेशा खुद पर यानी कि मैं पर रहता है, व्यक्तियों से हटकर नहीं है, ऐसा उदाहरण के तौर पर कहा गया है। व्यक्ति वास्तव में कैसा है ये जानना बेहद जरूरी है। कहने तक सीमित नहीं रखना चाहिए। उदाहरण के तौर पर जब खुद को यानी कि मैं को अपने में अनुभव करते हैं तो क्या मैं शरीर के अंदर है? क्या शरीर से संबंधित अवस्था शुरू से यानी कि जन्म के समय से होती है? हमें ऐसा आभास होता है कि मैं शरीर से हटकर नहीं है। कई कर्मों से, कई कारणों से एकत्रित करके जो चीजें बनती हैं वो खुद में ही अनेक हैं, यानी कि एक मायने में अनेक हैं, लेकिन मैं यानी कि खुद एक ही है। बौद्ध धर्म में मैं अकेला है, हमेशा बना रहता है पूरी आजादी के साथ। तो ऐसा भी नहीं है। तीन तरीके की अवस्था में मैं नहीं है, यह अपने आप आभास करना चाहिए। मैं जब अनुभव करता है तो वो अपने आप करता है, किसी के माध्यम से नहीं करता। आत्मा शरीर से बाहर नहीं है, ऐसा माना जाता है। तो क्या आत्मा शरीर के अंदर है? इसका चिंतन आपको खुद करना चाहिए। अगर कहा जाए यहाँ की मैं हमारे मस्तिष्क में है या हमारे खोपड़ी में है, तो फिर यह सवाल आता है कि आखिर मस्तिष्क के किस हिस्से में है। जर्मन के एक महान मनोवैज्ञानिक विख्यात विद्वान ने परिचय के तौर पर बताया था कि मस्तिष्क में यदि मैं नाम की कोई चीज है तो वो किसी एक दिशा में तो होनी चाहिए, या कोई आदेश चलाने वाला या हुक्म देने वाला होना चाहिए। जो कुछ हो रहा है ये किसी आत्मा के आदेश के आधार पर नहीं हो रहा। शरीर के अंगों से ये सभी कार्य हो रहे हैं। बौद्ध धर्म में आत्मशून्य के जो दर्शन बताए गए हैं वो वैज्ञानिक से अनुकूल हैं। इस तरह से यहाँ आचार्य हरिभद्र आदि को नमन करते हुए, अब इसके बाद आचार्य गुण परवावात का नमन करते हुए, क्योंकि जितने भी आचार्य हुए हैं भारतवर्ष के, तो उनके सभी आचार्य के जो ग्रंथ हैं उसका भी हम अध्ययन करते हैं, अभ्यास करते हैं। सही मायने में ये एक परंपरा है। बचपन से माध्यमिक दर्शन के या फिर अभिसमय अलंकार के, तो इस तरह के असंख्य आदि के जो ग्रंथ हैं, मूल ग्रंथ के पाठ को बचपन में जुबानी याद करते हैं। मैंने भी जुबानी याद किया है। महामहिम जी ने तो इसलिए जुबानी याद करके उसके बाद ही अध्ययन के जो शास्त्र अर्थ हैं अध्ययन किया जाता है। तो इसके बाद आचार्य शाकी प्रभा की भी यहाँ उसका गुणगान करते हुए स्तुति करते हैं। और फिर उसके बाद सबसे आखिर में आचार्य अतिशाह की स्तुति करने की तिब्बत में आकर उन्होंने, वैसे तो भारतवर्ष में होते हुए कुछ छोटे मोटे ग्रंथ लिखे थे, लेकिन तिब्बत में आकर विराजमान होकर वहां उनके द्वारा जो बोधिपथ क्रमदीप जो ग्रंथ है वहां रचना की, तो वो तिब्बत में एक प्रकार का प्रचार प्रसार के माध्यम से सबसे प्रसिद्ध एक ग्रंथ है। तो इस तरह से जो पंडित और आचार्य हुए वो सारे के सारे जो भारतीय थे, कोई तिब्बती या चीन के नहीं थे, वो सारे भारतीय थे। यही वजह है कि मैं अपने भारतीय मित्रों से जब मिलता हूं तो मैं उनको बड़े आदर के साथ गुरुजी से संबोधित करता हूं। तो यहाँ आप जितने भी श्रद्धालु हैं, मुझे सुनने वाले जो श्रोता आए हुए हैं, मेरे गुरुजी हैं। तो गुरुजी कहने का अर्थ जो है वो आज के आधुनिक युग के दृश्यों को देखते हुए गुरुजी कहा गया ऐसा नहीं है। प्राचीन काल के धर्म दर्शन का जो विषय है वो सैद्धांतिक तौर के आसपास है।
उसे देखते हुए गुरुजी के नाम से हम संबोधित करते हैं। तो इसके बाद जो बौद्ध चित्त अवतार के मूल ग्रंथ में भी अभी प्रवचन आरंभ हो रहा है, यहाँ तो सबसे पहले भगवान तथागत शास्त्र के जो वचन है उसे हम अनुमान के तौर पर अनुमान लगाते हुए, अध्ययन करते हुए, फिर साक्षात रूप में जानने के लिए, समझने के लिए जो एक परंपरा है वो विशेषकर आचार्य अतिशाह के जो एक परंपरा रही है, उनकी भावना करने की जो विधि है वो तीन तरह की है और उनके कदम परंपरा के उसमें तीन तरह से बताए गए। सबसे पहले जो एक परंपरा केंद्र की शुरुआत हुई, फिर पथ के माध्यम से, उसके बाद उपदेश के माध्यम से बताया गया। आज जो हम यहाँ प्रवचन देने जा रहे हैं, व्याख्या जो करने जा रहे हैं, तो वो पहला यानी कि केंद्र में रखते हुए जो परंपरा है, विधि है, उसके अनुसार है। और ये बौद्धचर विधि के अनुसार ये जो परंपरा है वो मैंने प्राप्त की है। रिमुपुची खुन्नुलामा तिंजलिंग यानी कि नेगी जी पुच्छी जी अभी के जो पहले थे, जिनके अवतार माने जाते थे। आपको तो इनके पहले जो नेगी लामा जी थे, किन्नौर के नेगी लामा, जिससे मुझे प्राप्त हुआ है, तो किन्नौर के नेगी लामा जी तिब्बत में गए और वो वहां गुरुओं के दर्शन करते हुए उन्होंने इसके दर्शन किए थे। और वो किसी एक शाखा तक सीमित ना रहते हुए बुद्ध धर्म के प्रति सभी शाखाओं के गुरुओं से उन्होंने आशीर्वाद लिया। ऐसे वो एक महान पुरुष थे। जहां तक मेरे महामहिम जी के जो गुरु रहे हैं, उनके करीब करीब बीस गुरु रहे और उन बीस गुरु में भी दो जो कि किन्नौर के रहे हैं, जैसे कि नेगी लामा जी और गेशेग वानशेगे गेन तंजपा, ये दोनों किन्नौर से रहे हैं। इसलिए यहाँ भगवान बुद्ध का जो धर्म है वो कैसा है ये विस्तार से अभी बताया गया। तो वो सब आप याद कर कृपा कर सुने। और जैसे कि भारतीय नालंदा की जो सत्रह महापंडित आचार्य हुए, उनमें से बहुत से जो ग्रंथ रहे हैं उनका यहाँ प्रवचन देने जा रहे हैं। तो कृपा कर सभी बड़े साफ नियत से सुनना, इरादा साफ रखना अपना, और साफ नियत माने यहाँ जो सुनने आ रहे हैं वो धर्म वचन विषय अपने में एक बदलाव लाने के लिए हमें सुने, अपने में एक परिवर्तन लाने के लिए हमें सुने। और साथ में मन में एक जो कटुता है, मन में जो एक खुदगर्जी है, उसे त्याग करके अच्छे संस्कार पैदा करने के लिए इस नियत से सुनना चाहिए। फिर उसे अच्छे संस्कार डाल के एक समय ऐसा आना चाहिए जैसे संस्कार के जागरण होते हैं, तो संस्कार के जागरण होने से ही हम भूमि और पथ का अभ्यास करते हुए इस तरह बोधि की ओर प्रस्थान करें। इसलिए केवल अपने तक ही ना सीमित रखते हुए प्राणियों के हित में मैं ये प्रवचन सुनने जा रहा हूं, अभ्यास करने जा रहा हूं। इसलिए मेरा आदेश है कि इस प्रार्थना को सुने। और जैसे कि आचार्य आर्यदेव ने कहा कि धर्म के प्रति चिंतन मनन के लिए जरूरी होता है कि मन किसी एक की तरफदारी ना करे, किसी एक दिशा की ओर ना जाए।
किसी एक शाखा की ओर ना बैठे, इसलिए बीच बीच में बैठना चाहिए। बीच में बैठते हुए काट छाट करें, क्योंकि काट छाट ही एक तरीका है कि बीच में मध्य में बैठकर दो लोगों के मध्य में जैसे बैठते हैं उसी तरह, और फिर काट छाट करके अच्छाई क्या है और बुराई क्या है, अच्छाई और बुराई का काट छाट करने के लिए हम सुन रहे हैं यहाँ। और हम इसमें फर्क कितना है या पक्षपात, मेलजोल कितना आ रहा है, तो यह अपना विचार करते हुए, क्योंकि यहाँ जो हम सुनने जा रहे हैं आप, वो कोई इतिहास का पाठ नहीं है, ये कोई इतिहास की कक्षा नहीं चल रही, इतिहास के बारे में नहीं बता रहे यहाँ उस तरह से, या फिर व्याकरण पर भी नहीं है, कुछ शेर और शायरी की कविता आदि भी नहीं है। तो इसलिए यहाँ जो प्रवचन का विषय है वो बौद्ध चित्त पर, यानी कि अपने आप मन में एक बदलाव लाने के लिए, खुद को अपने काबू में रखने के लिए, जो अशांति जो है उसे शांत करते हुए। और मैं हमेशा ये कहा करता हूँ कि एक बार हमारा सम्मेलन हुआ था अर्जेंटीना में, तो वहाँ एक प्रोफेसर थे फिजिक्स के, तो वो बता रहे थे कि उनके जो शोध के कार्य हैं, जो शोध के कार्य के प्रति मन में राग नहीं रखना चाहिए, लालच नहीं रखना चाहिए। तो उस समय मुझे ध्यान आया कि मैं एक बौद्ध हूँ और बौद्ध धर्म के प्रति मेरे मन में किसी तरह का लालच नहीं होना चाहिए, लगाव नहीं होना चाहिए बौद्ध धर्म के प्रति, क्योंकि ये एक तरह का स्वार्थ बन जाता है। इसलिए यही बात जो है कि आचार्य ने सोखा पांची पुच्छ ने भी कहा कि मन को एक तरफ ना रखें, एक तरफा ना मन हो, और फिर बड़े सोच विचार, बड़े दिल और दिमाग के साथ इस चीज को समझ।
Sharnam गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।